नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल INDOLIYA G में। तो दोस्तों आज हम कंप्यूटर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये आप अपना टेस्ट के तौर पर इनके आंसर देना और अपना स्कोर बताना। दोस्तों जितने भी क्वेश्चन होंगे आपके सामने होंगे एक एक करके, और आप इनके आंसर देते जाना। और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और अपने सभी दोस्तों में शेयर भी कर दिया करें। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है कि कंप्यूटर का मतलब है, क्या बताना है दोस्तों, कंप्यूटर का मतलब है। तो ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों आपके सामने, central process unit, central processing unit, computer pre processing unit, option three है दोस्तों central process pre processing unit, और ऑप्शन फोर है कंप्यूटर प्रोसेसिंग यूनिट। दोस्तों ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तो अब आपको इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। दोस्तों सीपीयू का होता है ऑप्शन ए, इसमें बिल्कुल राइट आंसर है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। कौन सा दोस्तों? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपने भी दोस्तों ऑप्शन ए दिया है तो आपका बिल्कुल सही आंसर है, तो एक नंबर आपका हो गया। तो चलते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि आउटपुट उपकरणों के उदाहरण कौन से हैं। आउटपुट उपकरणों के उदाहरण कौन से हैं? दोस्तों अब आपके सामने ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से आपको सही आंसर बताना है। कौन कौन से ऑप्शन है दोस्तों? स्क्रीन, प्रिंटर, स्पीकर, सभी विकल्प सही हैं, या फिर दोस्तों ये सभी अब आपके आउटपुट उपकरण हैं। तो आपको इसमें से बताना है। दोस्तों ये जो स्क्रीन होता है ये भी दोस्तों हमारी आउटपुट होती है, प्रिंटर होता है ये भी आउटपुट होता है, और स्पीकर भी हमारा आउटपुट होता है। तो दोस्तों इसका मतलब हमारा कौन सा ऑप्शन ठीक हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। कौन सा? चौथा वाला। दोस्तों अगर आपने भी यही आंसर दिया तो बिल्कुल सही है दोस्तों। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक किलोबाइट, एक किलोबाइट बाइट के बराबर होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको फिलअप में बताना है कि एक किलोबाइट में कितने बाइट होते हैं, वन के बी में दोस्तों कितनी बाइट होते हैं। तो ये तो दोस्तों आपने पढ़ा होगा कई बार, और ये सभी हम आपको लिखा देंगे। तो 2048, 1024, 256 या 512। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन दूसरा वाला दोस्तों, कितना? 1024 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वन के जी में 1024 बाइट होती हैं और वन एम बी में एक हज़ार चौबीस के बी होती हैं, और दोस्तों वन जी बी में एक हज़ार चौबीस एम बी होती हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि विंडो, विंडोज़ 95, विंडोज़ 98 और विंडोज़ एन टी को किस रूप में जाना जाता है। दोस्तों option A processor, operating setting, operating system है दोस्तों, क्या है? Operating system. Option three domain name, option four modem. दोस्तों इसमें से आपको सही आंसर बताना है क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, अगर आपने ऑप्शन दूसरा वाला चुना है तो बिल्कुल सही है दोस्तों, ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। विंडो 95, विंडो 98 और दोस्तों विंडोज एनटी जो है हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, भारतीय वैज्ञानिकों द्वारा, भारतीय वैज्ञानिकों द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर कौन सा है? दोस्तों जो भारतीयों ने बनाया है वो सुपर कंप्यूटर हमारा कौन सा है? परम, सुपर 301, कॉम्पैक, प्रेसारियो, क्रे, वाई एम पी। दोस्तों इसमें से आपको सही आंसर बताना है। तो कौन सा इसका सही आंसर हो जाएगा? इसका तो आप आंसर दे सकते हैं क्योंकि दोस्तों ये तो हमने आपको पढ़ाया भी है। तो क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन ए परम दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर है, जो भारतीय वैज्ञानिक द्वारा सुपर कंप्यूटर बनाया गया है दोस्तों, कौन सा? परम। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि मुख्य मेमोरी के दो प्रकार कौन से हैं? मुख्य मेमोरी के दो प्रकार कौन से हैं? प्राइमरी और सेकेंडरी, रैंडम और सिक्वेंशियल, और दोस्तों रोम एंड और रैम, रोम और रैम, या सभी विकल्प सही हैं। तो दोस्तों इसका आपको सही आंसर बताना है। तो जल्दी से इसका आंसर दें दोस्तों, क्या हो जाएगा? दोस्तों इसका सही आंसर दिया हुआ है आपका ऑप्शन तीसरे में, रोम और रैम। दोस्तों रोम की फुल फॉर्म क्या होती है कमेंट करके बताएं, रैम की भी बताएं दोस्तों। रोम और रैम की फुल फॉर्म आपको कमेंट करके बतानी है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि किसी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर को प्रयोग में लाया गया था। किसी, किस पीढ़ी में, क्या दिया हुआ है दोस्तों, किस पीढ़ी में ट्रांजिस्टर को प्रयोग में लाया गया था? तो दोस्तों ट्रांजिस्टर को कब प्रयोग में लाया गया था? तो पहली, चौथी, दूसरी, तीसरी। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। दोस्तों ट्रांजिस्टर जो लाया गया था पहली पीढ़ी में क्या लाया था? वैक्यूम ट्यूब। पहली पीढ़ी में तो वैक्यूम ट्यूब था दोस्तों। तो ट्रांजिस्टर हमारा कब आ गया था दोस्तों? दूसरी पीढ़ी में। दूसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर का यूज किया गया था। फिर दोस्तों तीसरी में आपके प्रोसेसर आ गए थे। इसी तरीके से दोस्तों ये चलती जा रही है। तो पांचवी पीढ़ी हमारी चल रही है। दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि उच्च स्तरीय भाषा सी का आविष्कार किसने किया था? Dennis M Ritchie, Seymour Papert, Donald Knuth, Nicholas Wirth. दोस्तों इसमें से आपको सही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option A, Dennis M Ritchie. तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि विंडोज में कौन सा ब्राउजर इनबिल्ट ब्राउजर है? विंडोज में कौन सा ब्राउजर इनबिल्ट ब्राउजर है? Internet Explorer, Google Chrome, Netscape और फायरफॉक्स।
दोस्तों इसमें से आपको सही आंसर बताना है, तो जल्दी से आप बता सकते हैं इसका आंसर। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? इंटरनेट एक्सप्लोरर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन पहला वाला आपका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है यूआरएल का पूर्ण रूप है, यूआरएल का पूर्ण रूप है। दोस्तों ऑप्शन दिए हुए हैं universal research list, option B uniform resource locator, option C universal resource list, चौथा दोस्तों यूनिफॉर्म रिसर्च लोकेटर। तो दोस्तों इसका सही आंसर आप बता देंगे क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन दूसरा वाला दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूआरएल का दोस्तों क्या होती है full form? Uniform resource locator. तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों ये क्वेश्चन दिया हुआ है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010, माइक्रोसॉफ्ट यानी कि दोस्तों इसको हम शॉर्ट में कहते हैं एम एस वर्ड 2010 के रिबन के शीर्ष पर कौन सा घटक प्रदर्शित होता है? टैब्स, ग्रुप, स्टेटस बार, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आप सही आंसर बताएं क्या होगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए टैब्स, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, पहला वाला बिल्कुल राइट आंसर दिया हुआ है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है एक एक्सेल स्प्रेडशीट इसमें मदद करती है डाटा की छटाई करने में, डाटा को आसानी से व्यवस्थित करने में, संख्यात्मक डाटा की गणना, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपको बताना है, जो एम एस एक्सेल की स्प्रेडशीट होती है दोस्तों वो किस में मदद करती है? डाटा की छटाई करने में, डाटा को आसानी से व्यवस्थित करने में, संख्यात्मक डाटा की गणना या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर, उपरोक्त सभी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि विंडोज़ में रन मेन्यू खोलने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट कौन सा होता है। दोस्तों जो हम रन मेन्यू खोलते हैं, जिससे दोस्तों हम सर्च करते हैं कोई भी प्रोग्राम, तो वो हमारे शॉर्टकट की क्या है दोस्तों उसकी रन मेन्यू खोलने की। तो ऑप्शन दिया हुआ है Windows plus shift plus R, control plus R, alt plus R या विंडोज प्लस are. दोस्तों इसका सही आंसर आपको जल्दी से बताना है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाए दोस्तों, विंडोज प्लस are, यानी ऑप्शन फोर इसका हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा दोस्तों, ऑप्शन फोर हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि इंटरनेट क्या है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, इंटरनेट क्या है। तो जल्दी से बताएं। इंटरनेट सबसे प्रभावी और उन्नत उन्नत व्यक्तिगत सूचना प्रणालियों में से एक है। ऑप्शन भी पढ़ें दोस्तों, इंटरनेट सबसे प्रभावी और उन्नत व्यक्तिगत संचार प्रणालियों में से एक है।
ऑप्शन तीसरा है दोस्तों, इंटरनेट सबसे प्रभावी और उन्नत व्यक्तिगत शिक्षा प्रणालियों में से एक है। ऑप्शन दोस्तों चौथा दिया हुआ है कि इंटरनेट सबसे प्रभावी और उन्नत व्यक्तिगत सेवा प्रणालियों में से एक है। तो दोस्तों इंटरनेट हमारा संचार के लिए ज़्यादा प्रयोग होता है, तो संचार प्रणाली वाला हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। कौन सा ऑप्शन? दूसरा वाला। तो ये हमारा दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दूसरा। दोस्तों यहाँ पर आपके हो जाते हैं क्वेश्चन कंप्लीट। तो आपसे हमने एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, रोम और रैम की आपको फुल फॉर्म बतानी है कमेंट करके, और दोस्तों अपना स्कोर भी बताना है। जितने भी क्वेश्चन थे आपने काउंट किए होंगे, और दोस्तों इन सभी के आपके अगर सही हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, अपना स्कोर ज़रूर बताएं। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर कर दिया करें, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों अभी भी आप हमारे वीडियोस को देख सकते हैं, जिससे कि आप अगर अभी आपने दोस्तों प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है तो अभी भी आप कर सकते हैं। जो भी दोस्तों आपकी वीडियो पेंडिंग है उन सभी को देखकर अपना कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब वीडियो को करते हैं यहीं पर समाप्त। तो दोस्तों thank you, all the best.